अब सोचिए और बताइए कि किसे ज्यादा सहना पड़ता है, वो जिन्हें केवल चिंकी बुला देने पर आपके हाथ में टर्मिनेशन लेटर पकड़ाया जा सकता है, या वो जिसके राज्य को ही एक गाली के रूप में दिखाया जाता है। अनुभव सिन्हा जी आपको बता दें कि पूरे देश में अगर किसी राज्य के लोग सबसे ज्यादा दुत्कारे जाते हैं तो वो हैं बिहारी। नॉर्थ ईस्ट राज्यों के नाम पर गलत चीज दिखाकर पैसा कमाना कोई लेफ्ट के दिग्गज डायरेक्टर से सीखे, जो आपको देशभक्ति के नाम पर ऐसे सब्जेक्ट्स पर फिल्म बनाकर दिखाएंगे कि अगर आप उसमें छुपे प्रोपेगेंडा को नहीं समझ पाए तो आगे चलकर नुकसान देश का ही होता है। वो डायरेक्टर चाहे प्रकाश झा हो या अनुभव सिन्हा, दोनों सिस्टम के अगेंस्ट गढ़ी गई कहानियों पर फिल्में बनाते हैं जहां सरकार पर सवाल उठाए जा सके, और ये अच्छी बात है, लेकिन झूठ के बलबूते। ऑफ कोर्स इस फिल्म को हम मोर देन ए रिव्यू के सेक्शन में सम्मिलित करते हुए फिल्म और इसके विषय पर चर्चा करेंगे। मोर देन ए रिव्यू रहेगा फिल्म अनेक का। नॉर्थ ईस्ट राज्यों को ज्यादा किसी फिल्म में लाइमलाइट नहीं मिली है। ऐसे में अनुभव सिन्हा ने इन राज्यों की राजनीतिक समस्याओं पर फिल्म बनाने का अच्छा फैसला किया, लेकिन अगर इस सब्जेक्ट पर वो न्यूट्रल होकर फिल्म बनाने की मंशा रखते तो और बेहतर होता। लेकिन अपनी आदत अनुसार अनुभव सिन्हा इस बार भी एक तरह का प्रोपेगेंडा इस फिल्म में घुसाने का काम करते हैं। थोड़ी चर्चा फिल्म पर करते हैं, फिर आते हैं बाकी चीजों पर। फिल्म की कहानी आयुष्मान की है, जो एक अंडर कवर एजेंट बनकर नॉर्थ ईस्ट में जाते हैं। किस राज्य में जाते हैं, किस सिटी में जाते हैं, किस गांव में जाते हैं, ये सब बताने की जरूरत नहीं समझी अनुभव सिन्हा ने। मे बी उनका मकसद हो कि वो इस तरीके से एंटायर नॉर्थ ईस्ट को दिखाना चाहते हो। इस अंडर कवर एजेंट जोशुआ का काम था रेबल्स, यानी जो लोग सरकार के खिलाफ मोर्चा अपनाते हैं, अपना अलग राज्य चाहते हैं, जो सरकार से नाखुश हैं, उन लोगों की समस्याओं को समझकर उनके और सरकार के बीच संधि कराने का। वहीं दूसरी तरफ इस उग्रवादी वाले स्क्रिप्ट में एक महिला बॉक्सर को भी फिल्म का हिस्सा बनाया है ताकि उसे भी पॉलिटिकल तरीके से दिखाकर वो वहां की और भी समस्याओं पर से पर्दा उठा सके। लेकिन अनुभव सिन्हा जैसे डायरेक्टर्स की फिल्म में प्रॉब्लम दो हैं। एक तो ये कि जो जिस रियल इंसिडेंट से प्रेरित होकर ये फिल्में बनाते हैं उसमें अपने पॉलिटिकल व्यूज के अनुसार कैरेक्टर्स बदल देते हैं, जिसका एक बड़ा एग्जाम्पल था आर्टिकल 15 फिल्म। और दूसरी जो समस्या इस डायरेक्टर में है वो है कि इन्हें समस्या तो दिखाना आता है लेकिन उसके समाधान की बात ये नहीं करते। यानी इनका मकसद होता है कि वो आपको समस्या बताते रहें ताकि आपके अंदर सरकार के खिलाफ रोष भरा जा सके, लेकिन उसका हल ये नहीं बताएंगे। अनेक फिल्म को मैं पर्सनली एक प्रोपेगेंडा फिल्म मानता हूं और क्योंकि ये more than a film review है तो हम यहां पर फिल्म से हटकर खुलकर भी बातें कर सकते हैं। अनेक फिल्म के न केवल ट्रेलर से बल्कि इन्होंने जिस प्रकार से फिल्म का प्रमोशन किया है उसमें बार-बार इस बात को दिखाने की कोशिश की गई है कि नॉर्थ ईस्ट के लोगों को भारत के बाकी राज्यों के लोग इज्जत नहीं देते, नौकरी नहीं देते, पसंद नहीं करते, जो कि एकदम गलत है। आप दिल्ली, मुंबई, बेंगलोर जहां भी कॉल सेंटर्स है वहां एक बड़ी तादाद में देखेंगे नॉर्थ ईस्ट के लड़के लड़कियां जॉब करते हैं। एक तरह से उनका कॉल सेंटर में साम्राज्य चलता है।
अनुभव सिन्हा सही तरीके से जानकारी इकट्ठा नहीं कर पाए हैं। इससे आगे बढ़ते हैं। भारत में जितने बड़े एमएनसीज हैं, यानी मल्टीनेशनल कंपनीज, उनमें सख्त रूल है कि आप किसी भी नॉर्थ ईस्ट की लड़की को चिंकी नहीं बुला सकते। ऐसा करने पर उसी वक्त नौकरी से निकाल दिया जाता है और इस रूल का सख्ताई से पालन भी होता है। नॉर्थ ईस्ट के लोग भारत के राज्य के दूसरे लोगों से जल्दी घुल मिल जाते हैं और दोस्ती भी हो जाती है, जो दोनों तरफ से निभाई भी जाती है। तो इनमें नॉर्थ ईस्ट से नफरत कहां दिखने लगी? एक्सेप्शंस हर जगह होती हैं। एक दो केस में हुए होंगे जहां पार्लर में नॉर्थ ईस्ट की लड़कियों को पकड़ा गया होगा तो लोगों ने इन्हें सेक्स वर्कर के रूप में एक धारणा बना ली, लेकिन एक आध केस से क्या किसी भी चीज को जज किया जा सकता है? यह बात भी सही है कि वहां के लोगों के नैन नक्श आदि जो बाकी राज्य के लोगों के लिए थोड़ा डिफरेंट है, तो उसे लेकर वो उन्हें थोड़ा गौर से देखते हैं, तो ये स्वाभाविक है, इसमें भी कुछ गलत नहीं है। ये सही है कि उनका body structure Chinese, Nepali, Koreans जैसा है, तो ऐसे में अगर लोग उन्हें चाइनीज या नेपाली समझ बैठते हैं तो इसमें गलत क्या है? अब बात आती है, जैसा कि फिल्म में दिखाया गया है कि वहां के रेबल्स को प्रॉब्लम है कि उन्हें बाकी लोगों की तरह समान अधिकार नहीं मिलते, लोग उनके राज्यों को नाम से जानते भी नहीं, तो यह भी गलत है। बचपन से फर्स्ट क्लास से ही स्कूल्स में राज्यों के नाम जब पढ़ाए जाते हैं तो उनमें सभी राज्य के बारे में बताया जाता है, वो चाहे पंजाब हो या आसाम, गुजरात हो या मणिपुर। हाँ, ये जरूर है कि बाकी राज्यों के बारे में जितना पता है लोगों को, उतना इन स्टेट्स के बारे में नहीं पता है, क्योंकि ये राज्य कभी ज्यादा लाइमलाइट में आए ही नहीं, यहाँ कभी कोई घटनाएं नहीं हुई, कंट्रोवर्सीज से दूर रहे ये राज्य। लेकिन ये सब भी 20 साल पुरानी बातें हैं। आजकल तो देश भर के लोग घूमने के लिए, हनीमून मनाने के लिए नॉर्थ ईस्ट राज्यों में जाते हैं। तो अनुभव सिन्हा जी किस समय की कहानी को किस समय प्रस्तुत कर रहे हैं, ये भी पता नहीं चलता। फिल्म पर वापस आए तो जैसे स्थान का पता नहीं चलता कहानी में नॉर्थ ईस्ट में किस जगह गढ़ी गई है, उसी प्रकार से यह भी पता नहीं चलता कि ये किस समय की कहानी है। कुछ सीन से लगता है एटीज नाइंटीज की कहानी होगी, लेकिन अनुभव सिन्हा जी इन सब के बारे में बताने में समय खर्च नहीं करना चाहते, क्योंकि उनका मकसद था नॉर्थ ईस्ट की बदहाली दिखाने का, जिसके लिए वो डेडिकेटेड दिखे। फिल्म में आतंकी संगठनों के बीच एक लड़की को दिखाया गया जिसे बॉक्सर बनकर देश को अपने राज्य की पहचान बतानी थी, लेकिन क्या यह सब आज के समय में सच्चाई दिखाती है? जबकि नॉर्थ ईस्ट से हिमा दास, तरुणदीप राय, लवलीना बोरगोहाई, मैरी कॉम जैसे कितने एथलीट हैं जो ऑलरेडी देश का नाम दुनिया भर में रोशन कर चुके हैं। तो इस हिसाब से यह एंगल भी बेबुनियाद लगता है। फिल्म की टीम ने थिएटर्स में प्रमोशन का जो कंसेप्ट यूज किया, जिसमें राष्ट्रगान से पहले पर्दे पर लिखा आता है attention for North Indians only, kindly stand up for national anthem, और फिर राष्ट्रीय गान से पहले सब खड़े हो जाते हैं। ये सब क्या है? तोड़ने की बात क्या है क्या कि आप नॉर्थ ईस्ट को बाकी राज्यों से अलग कर रहे हैं। आयुष्मान भाई ने महीने भर से अलग राज्यों और उनकी भाषाओं को लेकर एक बखेड़ा कर रखा है कि हम अलग क्यों हैं, हम अलग क्यों हैं। अरे भाई, हम अलग नहीं हैं, ये किसने कह दिया आपको? आप ही जबरदस्ती बोल बोल के सबको अलग दिखाने की कोशिश कर रहे हो।
अनुभव सिन्हा जी जिस तरीके से फिल्म का प्रमोशन कर रहे हैं उससे लगता है जैसे इनके अनुसार नॉर्थ ईस्ट के लोगों को ईस्ट इंडिया या बाकी राज्यों में सम्मान नहीं मिलता, दुत्कारा जाता है। और अनुभव सिन्हा जी आपको बता दें कि पूरे देश में अगर किसी राज्य के लोग सबसे ज्यादा दुत्कारे जाते हैं तो वो है बिहारी। वो बिहारी ही है जिसे पंजाब से भगाया जाता है, जिसे महाराष्ट्र से लतियाया जाता है, जिसे दिल्ली में कोरोना के समय भगा दिया जाता है और जिसे आसाम में भी मारा जाता है। अब सोचिए और बताइए कि किसे ज्यादा सहना पड़ता है, वो जिन्हें केवल चिंकी बुला देने पर आपके हाथ में टर्मिनेशन लेटर पकड़ाया जा सकता है, या वो जिसके राज्य को ही एक गाली के रूप में दिखाया जाता है। दिल्ली में ही छोटी मोटी गालियों की जगह बिहारी भी कहा जाता है, यानी किसी को नीचा दिखाना हो तो उसे बिहारी बोल दो। और बनारस के ही रहने वाले अनुभव सिन्हा जी को बिहारियों के बाहरी राज्यों की स्थिति का अनुभव नहीं है। मानता हूं फिल्म टेक्निकली अच्छी है, हालांकि कहानी को समझ पाने में दिक्कत होती है, सारी चीजें क्लैरिफाई नहीं हो पाती, सवाल जहन में बनते रहते हैं, लेकिन फिर भी टेक्निकली फिल्म अच्छी है, सिनेमेटोग्राफी खूबसूरत है, आयुष्मान की एक्टिंग भी अच्छी है, but end of the day film का इंपैक्ट लोगों की लाइफ पर पड़ता है। जैसे मैरी कॉम पर फिल्म बनने के बाद लोगों ने मैरी कॉम को जानना शुरू किया, उन्हें और इज्जत देना शुरू किया, उसी प्रकार से गलत चीज को दिखाकर नॉर्थ ईस्ट के राज्यों और बाकी देश के बीच की खाई और गहरी हो सकती है। इससे बचने की जरूरत है। मेरी तरफ से फिल्म को three stars. Have a nice day.